पूर्व वैदिक या ऋग वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व को माना जाता है। उत्तर वैदिक संस्कृति का काल माना जाता है तो 1000 से 600 ईस्वी पूर्व माना जाता है। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो आर्य शब्द का अर्थ श्रेष्ठ या कुलीन होता है। प्रारंभिक आर्यों के बारे में कथन सही नहीं है तो वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, यह गलत है। इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो तंबाकू का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था। उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? तो श्रमण के नाम से जाना जाता था। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है तो शुल्ब सूत्र जो है इसका महत्वपूर्ण अंग है। किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो ऋग्वेद में दी गई है। उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? तो वेद पहले लिखा गया, फिर ब्राह्मण, आरण्य और उपनिषद। वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या चार है। कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं? तो किसको कहा जाता है? ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद को वेद त्रयी कहा जाता है। भारत के राज चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? तो मुंडक उपनिषद से लिए गए हैं। ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो पशुपालन इनका मुख्य व्यवसाय था। भारतीय संगति का आदि ग्रंथ कहा जाता है तो भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसको कहा जाता है? सामवेद को कहा जाता है। प्रथम विधि निर्माता कौन है? तो मनु जो है प्रथम विधि निर्माता है। कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है तो श्री भगवत गीता जो है प्रधान ग्रंथ है। ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? तो गोधन जो है संपत्ति का प्रमुख रूप है। ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो दसवें मंडल में जो है मिलता है। पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या अट्ठारह है। वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? तो प्रकृति की उपासना था। किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो इंद्र के लिए हुआ है। शुल्ब सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? तो ज्यामिति से संबंधित पुस्तक है। अस्तो मा सद्गमय कहाँ से लिया गया है? तो यह ऋग्वेद से लिया गया है। आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे थे तो पंजाब में बसे थे। वेदों को अपौरुषेय क्यों माना जाता है? क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है। वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक हैं तो किसको माना जाता है? अक्षपाद गौतम को माना जाता है। मीमांसा एवं पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं तो जैमिनी है।
वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं तो बादरायण है। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो नौवां मंडल जो है पूर्णतः सोम को समर्पित है। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध दासराज युद्ध किस तट लड़ा गया था? तो ये परुष्णी नदी के तट पर लड़ा गया था। धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो वन बाई सिक्स है। आठ सौ ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? तो यह ब्राह्मण युग से जुड़ा है। किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई? तो धर्मशास्त्र के काल में हुई। एशिया माइनर स्थित बोगाजकोई का महत्व इसलिए है कि यहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें चार वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य को जो है उल्लेख मिलता है। गायत्री मंत्र देवी सवृत को संबोधित किस पुस्तक में मिलती है? तो यह ऋग्वेद में मिलता है। न्याय दर्शन को प्रचारित किया था तो गौतम ने जो है न्याय दर्शन को प्रचारित किया था। प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे तो स्वर्ण आभूषण को जाना जाता था। योग दर्शन के प्रतिपादक हैं तो पतंजलि जो है योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। उपनिषद पुस्तकें हैं तो दर्शन पर आधारित पुस्तकें हैं। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है तो सिंधु नदी है। उपनिषद काल के राजा अस्पति शासक थे तो यह केकय के शासक थे। अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में जो है प्राप्त होता है? तो कठोपनिषद में प्राप्त होता है। वैदिक नदी कभा यानी काबुल का स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? तो अफगानिस्तान में। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली है तो सांख्य दर्शन है। भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले? तो अतरंजी खेड़ा में। किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो सामवेद का संकलन। कौन प्रस्थानत्रयी में शामिल नहीं है? तो भागवत नहीं है। कर्म का सिद्धांत संबंधित है तो मीमांसा से संबंधित है। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो यह चिकित्सा से संबंधित है। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है तो यजुर्वेद में पता चलता है। वैदिक युगीन सभा मंत्रिपरिषद थी। वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी तो गणतंत्र थी। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद है। कौन भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा है? तो सांख्य है।
सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांत इन छह भिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति हुई तो वैदिक युग में हुई। वह दस्तकारी कौन सी है जो आय द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई थी? तो लुहार जो है नहीं लाई गई थी। ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंश मंडल या गोत्र मंडल कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? दोवें मंडल से सातवें मंडल तक जो है कहा जाता है। किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? तो अथर्ववेद में किया गया है। आर्य शब्द इंगित करता है तो निर्जाति समूह को इंगित करता है। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? तो ऋग्वेद में कुल दस मंडल हैं। आर्य भारत में संभवतः आए तो मध्य एशिया से आए। कौन सा वेद अंशतः गद्य रूप में भी रचित है? तो यजुर्वेद जो है रचित है। सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां थीं का उल्लेख किस वेद में मिलता है? तो अथर्ववेद में मिलता है। ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? तो विदत थी। ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन कौन है? तो शतपथ ब्राह्मण है। गोत्र व्यवस्था प्रचलित में कब आई? तो उत्तर वैदिक काल में आई। अनुलोम विवाह का अर्थ क्या होता है? उच्च वर्ण पुरुष का निम्न वर्ण की नारी के साथ विवाह होता है। प्रतिलोम विवाह तब माना जाता था जब उच्च वर्ण की नारी निम्न वर्ण के पुरुष के साथ विवाह कर लेती थी। वैदिक युग में यव कहा जाता था तो जौ को कहा जाता था। ब्रीही शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो चावल के लिए प्रयुक्त हुआ है। अथर्व का अर्थ है तो पवित्र जादू है। प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रच, रचनाकार है तो पाणिनि जो है अष्टाध्यायी के रचनाकार हैं। कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? तो मनु स्मृति प्राचीनतम है। आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? तो रामायण को दी जाती है। प्राचीनतम पुराण है तो मत्स्य पुराण को प्राचीनतम पुराण माना जाता है। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना जाता है? तो सरस्वती नदी को माना जाता है। वैदिक समाज की आधारभूत इकाई थी तो कूट या कुटुंब थी। ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्मृति में 250 सूक्तों की रचना की गई थी तो इंद्र थे वो। इस वेद में सभा को नरिष्ट अर्थात समूह वाद विवाद या अनुल्लंघनी कहा गया है तो अथर्ववेद में कहा गया है। किस रचना में नारी को सुरा और पांसा के तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? तो मैत्रायणी संहिता में किया गया है। उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? तो प्रजापति को प्राप्त था। संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो सोलह होती है। तीन ऋण में शामिल नहीं है तो मातृ ऋण जो है नहीं शामिल है। ऋग्वैदिक काल से संबंधित मृदभांड संस्कृति है तो कौन सी है? गेरुवर्णी मृदभांड यानी ओसीपी संस्कृति है।
उत्तर वैदिक काल से संबंधित मृदभांड संस्कृति है जो, तो इसमें जो है चित्रित दूषण मृदभांड यानी पीजीडब्ल्यू संस्कृति प्राप्त हुई है। हरियाणा प्रांत में चित्रित दूषण मृदभांड यानी पीजीडब्ल्यू स्थल किस स्थान पर हाल में किए गए उत्खननों से प्रकाश में आया है? तो भगवानपुर में जो है किया गया। प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाह सूक्त किसमें पाया जाता है? तो ऋग्वेद में पाया जाता है। ऋग्वेद में अघन्य यानी वध योग्य नहीं शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया था? तो गाय के लिए किया गया था। ऋत यानी प्राकृतिक संतुलन स्थापित करने के कारण किस वैदिक देवता को ऋतस्य गोप कहा गया? तो वरुण को कहा गया है। कौन मूलतः जल या समुद्र का देवता था? तो वरुण। हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? तो 2500 से 1750 ईस्वी पूर्व है। अगला प्रश्न हमारा है, सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? तो सिंधु घाटी की सभ्यता पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान में जो है विस्तृत थी। सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले? तो सुरकोटदा में जो है मिले। सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो यह राजस्थान में स्थित है। किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? तो सेल खड़ी का जो है किया गया था। हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? तो हड़प्पा सभ्यता जो है कांस्य युग की थी। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो इनका व्यापार जो है मुख्य व्यवसाय था। हड़प्पा शहर के निवासी थे, तो हड़प्पा शहर के निवासी कहाँ कैसे थे? तो यह लोग जो है शहरी थे। सिंधु घाट घाटी सभ्यता के घर किससे बनाए जाते थे? तो यह जो है ईंट के बनाए जाते थे। हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो यह कपास के उत्पादन में सर्वप्रथम थे। हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन थे? तो दयाराम साहनी थे। सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर यानी बंदरगाह कौन सा था? तो लोथल जो है सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह था। पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई? तो यह खोज जो है लोथल में हुई। हड़प्पा कालीन समाज किस वर्ग में विभक्त था? तो यह विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक में विभक्त था। सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम है तो हड़प्पा सभ्यता जो है इसका उपयुक्त नाम है। हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? तो 1921 में जो है हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई थी। हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? तो उन्होंने पशुपति का सम्मान करना प्रारंभ किया। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी, तो इनकी सामाजिक पद्धति उचित समतावादी थी।
सिंध का नखलिस्तान या बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को कहा गया? तो मोहनजोदड़ो को कहा गया। हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो त्रिभुजाकार था। हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो कालीबंगा से मिला है। सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला? तो कालीबंगा से मिला है। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो यह सिंध में स्थित है। सिंधु सभ्यता में वृहद स्नानागार पाया गया है तो मोहनजोदड़ो में वृहद स्नानागार पाया गया है। सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता का रामतुल्य चित्रांकन मिलता है? तो आद्य शिव का मिलता है। कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में है? तो लोथल जो है गुजरात में स्थित है। मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से जाना जाता है? तो इसको मृतकों का टीला यानी माउथ ऑफ डेथ भी कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम है तो सिंधु घाटी की सभ्यता है। सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मुहरों पर किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्ण हुआ? तो बैल का जो है हुआ है। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है तो अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो लोथल जो है भारत में स्थित है। भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर था तो हड़प्पा जो है सबसे पुराना शहर था। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं तो हड़प्पा संस्कृति में मिलते हैं। सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो लोग लोहे से परिचित थे, यह असत्य है। मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? यह जो है चेनाब नदी के किनारे स्थित था। हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ या पंजाब किस नदी के किनारे स्थित था? तो सतलुज नदी के किनारे स्थित था। हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंध प्रणाली का पता चलता है तो धौलावीरा में पता चलता है। हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? तो लाल रंग का उपयोग हुआ था। सिंधु सभ्यता किस युग में पड़ता है? तो यह जो है आद्य ऐतिहासिक काल में पड़ता है। सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में किस स्थल में घरों में कुएं के अवशेष मिलते हैं? तो मोहनजोदड़ो में मिलते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो महाभारतियों का नाम जुड़ा है तो किनका नाम जुड़ा है? दयाराम साहनी और राखलदास बनर्जी का नाम जुड़ा है। रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी है, तो यह सौराष्ट्र में स्थित है। हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे तो सर जॉन मार्शल थे। किस पशु की आकृति जो मोहर पर मिलती है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के मध्य व्यापारिक संबंध थे, तो बैल के मोहर से पता चलता है। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे तो यह मातृशक्ति में विश्वास करते थे।
कोट दीजी नामक स्थल किस सभ्यता से संबंधित है? तो यह सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है तो किसको माना जाता है? विशाल स्नानागार को माना जाता है। हड़प्पा कालीन लोगों ने नगरों में घर के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? तो ग्रिड पद्धति अपनाई थी। हड़प्पा सभ्यता में पाई मुहरों और पेड़ के नीचे खड़ी लोमड़ी का चित्रांकन मिलता है, जो पंचतंत्र के लोमड़ी की टेराकोटा कलाकृति में निरूपण अंकन नहीं हुआ था। तो किसका नहीं हुआ था? शेर का नहीं हुआ था। हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? तो ये लोहे से परिचित नहीं थे। किस हड़प्पाकालीन स्थल से युगल समाधान का साक्ष्य मिलता है? तो लोथल से मिलता है। कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान के लोग किस नाम से पुकारते थे? तो सिंडल नाम से जो है पुकारा। हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से मिला हुआ है? तो यह जो है दैमाबाद से मिला है। हड़प्पावासी लाजवर्त भवन निर्माण की सामग्री का आयात कहाँ से करते थे? तो हिंदू कुश क्षेत्र के बदख्शां से जो है करते थे। अफगानिस्तान स्थित सिंधु सभ्यता के स्थल हैं तो कौन से हैं? देहमोरा सिंघुई हैं। किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। किस हड़प्पाकालीन स्थल से पुजारी की प्रशस्त मूर्ति प्राप्त हुई है? तो हड़प्पा से प्राप्त हुई है। किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं? तो चहुंदड़ों में मिले हैं। अब महाजनपद काल के बारे में जानेंगे, जो कि 600 ईस्वी पूर्व से 325 ईस्वी पूर्व तक था। पहला प्रश्न है, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता था? तो अजात शत्रु को कुणिक कहा जाता था। किस शासक ने गंगा एवं सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की? तो उदयन ने की। शिशुनाग वंश का वह कौन सा शासक था जिसके समय में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया? उसे काकवड़ के नाम से भी जाना जाता है। तो किस किसने की थी? कालाशोक ने जो है की थी। 323 ईस्वी पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी। तो कहाँ पे हुई थी? बेबीलोन में जो है हुई थी। सिकंदर महान एवं पोरस यानी पुरु की सेनाओं ने किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था? तो झेलम नदी के जो है डाला था। किस मृतभांड यानी पाटली भारत में द्वितीय नगरीकरण यानी शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना गया? तो उत्तरी काले पालिशकृत बर्तन।
पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा गया? तो भोजक या ग्राम भोजक कहा गया। उज्जैन का प्राचीनतम नाम क्या था? तो अवंतिका था। नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो महापद्मानंद था। ग्रीक यानी यूनानी लेखों द्वारा किसे अग्नमिज यानी जेंडरमिज कहा गया? तो घनानंद को कहा गया। प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किसके द्वारा किया गया? तो ईरानियों के द्वारा किया गया। प्राचीन भारत में दूसरे विदेशी आक्रमण एवं पहला यूरोपीय आक्रमण किसके द्वारा किया गया? यूनानियों के द्वारा किया गया। ईरान के खमजी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत यानी छत्रपति बनाया? तो किसने बनाया था? तो डेरियस ने जो है बनाया था। हाइडे स्टेपिज का वितस्ता का युद्ध किन किन शासकों के बीच हुआ था? तो सिकंदर और राजा पोरस के बीच हुआ था। सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया? तो 326 ईस्वी पूर्व में किया। मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो गिरिव्रज यानी राजगृह जो है मगध की पहली राजधानी थी। किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया? तो उदयन के द्वारा किया गया। सोलह महाजनपदों की सूची में उपलब्ध है तो अंगुत्तर निकाय जो है, है। मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? तो घनानंद था। प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था? तो छठी सदी ईस्वी पूर्व में हुआ था। अभिलेखी साक्ष्य से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी, कलिंग में खोजी गई थी। पहला ईरानी शासक जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया था तो डेरियस ने किया था। मगध के राजा अजातशत्रु का किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा? तो वैशाली के साथ रहा। नंद वंश का अंतिम साम्राज्य सम्राट कौन था? तो घनानंद था। भारत में सिक्कों यानी मुद्रा का प्रचलन कब हुआ? तो छह सौ ईस्वी पूर्व में हुआ। छठी सदी ईस्वी पूर्व के दौरान बड़े राज्यों के उदय का मुख्य कारण था तो इसका कारण जो है उत्तर प्रदेश और बिहार में व्यापक पैमाने पर लोहे का उपयोग था। मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? तो अवंती के लिए भेजा था। किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया? तो शिशुनाग ने। किस मगध सम्राट ने अंग का विलय अपने राज्य में कर दिया कर लिया? तो बिंबिसार ने जो है कर लिया। शिशुनाग ने किस राज्य का विलय मगध साम्राज्य में नहीं किया? तो काशी का नहीं किया। काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया? तो अजातशत्रु ने किया। सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर किस राजवंश का शासक था? तो किसका शासन था? नंद का जो है शासन था।